ध्वनिर्वर्णापदं वाक्यमित्यास्पद चतुष्टयम्। यस्याः सूक्ष्मादिभेदे वाग्देवीं तामुपास्महे।
मध्य प्रदेश भोज मुक्त विश्वविद्यालय का इलेक्ट्रॉनिक माध्यम निर्माण और शोध केंद्र EMPRC प्रस्तुत करता है समाज कार्य विषय पर आधारित ध्वनि कार्यक्रम व्यक्तित्व और समाजीकरण। ये कार्यक्रम MSW पाठ्यक्रम के प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों के लिए द्वितीय प्रश्न पत्र भारत की सामाजिक संरचना और सामाजिक समस्याएं की दूसरी इकाई पर आधारित है। कार्यक्रम के विषय विशेषज्ञ हैं Dr. Sunil Goyel. इस कार्यक्रम का ध्वन्यांकन, संपादन और प्रस्तुतिकरण किया है अमर बहादुर यादव ने। तो लीजिए सुनिए ध्वनि कार्यक्रम व्यक्तित्व और समाजीकरण।
मध्य प्रदेश भोज विश्वविद्यालय के इस भोजवाणी कार्यक्रम में उपस्थित समस्त विद्यार्थियों का मैं Dr. Sunil Goyel अभिनंदन एवं स्वागत करता हूं। मित्रों, आज के अध्ययन का हमारा विषय है व्यक्तित्व और समाजीकरण, पर्सनालिटी एंड सोशलाइजेशन। व्यक्तित्व किसे कहते हैं? What is personality? व्यक्तित्व की क्या विशेषताएं होती है? What are the chief characteristics of personality? आइए सर्वप्रथम हम इस पर चर्चा करते हैं। व्यक्तित्व का अर्थ कि जब हम चर्चा करते हैं तो व्यक्तित्व के संबंध में हमारे समक्ष अनेक धारणाएं जो समाज में प्रचलित हैं वह सामने आ जाती है। साधारण बोलचाल की भाषा में व्यक्तित्व शब्द का प्रयोग शारीरिक बनावट और सौंदर्य के लिए किया जाता है। हम अक्सर लोगों से सुनते हैं, इस मनुष्य का व्यक्तित्व आकर्षक है, प्रभावशाली है, सुंदर है। कुछ लोग व्यक्ति और व्यक्तित्व को पर्यायवाची मानते हैं और एक का प्रयोग दूसरे के लिए करते हैं। कुछ मनुष्य व्यक्तित्व में एक या दो गुणों को उपस्थित मानते हैं, जबकि दूसरे अनेक अस्पष्ट गुणों, अनिश्चित लक्षणों और अनिर्णित विशेषताओं का जटिल संग्रह मानते हैं। ऐसे भी मनुष्य हैं जो व्यक्तित्व को जन्म से प्राप्त होने वाली वस्तु मानते हैं, जिस पर पर्यावरण का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है और जो मनुष्य के कार्यों में रमा रहता है।
आधुनिकतम मनोवैज्ञानिक वस्तु को संगठित इकाई न मानकर गतिशील संगठन और एकीकरण की प्रक्रिया मानते हैं। व्यक्तित्व शब्द का प्रयोग भिन्न भिन्न अर्थों में हुआ है, परंतु सबसे अधिक व्यापक और संतोषजनक परिभाषा के अनुसार यह व्यक्ति के उन शारीरिक, मानसिक, नैतिक और सामाजिक गुणों का सुसंगठित और गत्यात्मक संगठन है, जो व्यक्ति को अन्य व्यक्तियों के साथ नित्य के आदान प्रदान में एक दूसरे के साथ प्रदर्शित करते हैं। आखिर संस्कृति और व्यक्तित्व में क्या संबंध है? What is the relationship between culture and personality? आइए इस पर भी थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। बच्चा जिस समय पैदा होता है उस समय वह न तो सामाजिक होता है न ही समाज विरोधी। वह तो केवल एक सावयव होता है, जैसा कि किम्बाल यंग ने लिखा है कि बालक मानव या सामाजिक रूप में जन्म नहीं लेता, वह आरंभ में पशु योनि से संबंधित एक सावयव यानी कि ऑर्गेनिज्म होता है। केवल उसके साथियों के साथ उसकी पारस्परिक अंतःक्रिया के द्वारा ही मानवीय प्रवृत्ति को तथा उन क्रियाओं और विचारों के संकलन को प्राप्त करता है जिसे हम व्यक्तित्व कहते हैं। प्रारंभ में तो बच्चा सिर्फ एक निश्चित शारीरिक संरचना लेकर आता है, उसे वंशानुसंक्रमण द्वारा अपने माता-पिता से कुछ शारीरिक लक्षण, कुछ मूल प्रवृत्तियां, प्रेरणाएं, संवेग आदि प्राप्त होती है। उसकी मानसिक और शारीरिक विशेषताएं, प्रेरणाएं, मूल प्रवृत्तियां आदि सब कुछ केवल कच्चे माल की तरह ही होते हैं, परंतु समाज इस कच्ची सामग्री से समाजीकरण की प्रक्रिया द्वारा अपनी संस्कृति के आधार पर उसे एक सामाजिक प्राणी के रूप में विकसित करता है। संक्षेप में एक व्यक्ति को जो कुछ भी वंशाणु संक्रमण के द्वारा प्राप्त होता है उसका विकास संस्कृति के द्वारा ही होता है। वास्तव में मनुष्य में जन्म के समय उन सब गुणों का अभाव होता है जो उसे मानव या सामाजिक बनाते हैं। उन गुणों या विशेषताओं को मनुष्य धीरे-धीरे समाज या संस्कृति से प्राप्त करता है या सीखता है। जन्म से मृत्यु तक व्यक्ति समाज और संस्कृति में निरंतर अंतःक्रियाएं होती रहती है, जिसके फलस्वरूप मनुष्य में अपने कुछ विचार, लक्षण, मनोवृत्ति, आदतें आदि बन जाती है। शारीरिक एवं मानसिक विशेषताओं को छोड़कर एक व्यक्ति से संबंधित इन्हीं सब सामाजिक विचार, लक्षण, मनोवृत्ति आदि के संगठित पुंज को ही हम व्यक्तित्व के नाम से जानते हैं। प्रत्येक बालक किसी न किसी समाज में जन्म लेता है।
उसी में उसका पालन पोषण तथा विकास होता है। शैशव, बाल्यावस्था, किशोरावस्था पार करते हुए वह समाज में एक प्रौढ़ सदस्य का स्थान ले लेता है। जिस समाज में वह पला है, उसकी प्रथाओं, परंपराओं, विचारधाराओं, आदर्शों के प्रभाव में उसके व्यक्तित्व का निर्माण होता है और इस व्यक्तित्व पर समाज की रीतियां, प्रचलनों, विचारों एवं आदर्शों की छाप रहती है। इन्हीं विशेषताओं के योग को संस्कृति कहते हैं। भिन्न भिन्न समाज समूहों की भाषा, साहित्य, कला कौशल, विवाह, परिवार, धर्म आदि की शैली अर्थात संस्कार में रहता है। आखिर व्यक्तिगत लक्षण तथा विशिष्ट कार्य निर्धारण समाज में कैसे होता है? प्रत्येक समाज में व्यक्तियों को कुछ ऐसे विशिष्ट कार्य करने पड़ते हैं जिसका निर्धारण उसके स्पष्ट लक्षित लक्षणों के आधार पर होता है। व्यक्ति के ये व्यक्तिगत लक्षण उनमें प्रारंभ से ही रहते हैं। उदाहरण के लिए आयु तथा लिंग भेद पर आधारित निर्धारण कार्य इसी श्रेणी में आते हैं। आयु भेद तथा लिंग भेद के अनुसार व्यक्ति अपने समाज में विशेष कार्यभार ग्रहण कर लेते हैं। एक ही संस्कृति में अनेक समूह भी होते हैं जिनके अपने अपने विशिष्ट कार्य निर्धारण तथा मूल्य होते हैं। इस प्रकार कार्य निर्धारण में भी एक ही संस्कृति में अनेक रूपता, एक रूपता देखने को मिलती है जो व्यक्ति को प्रभावित करती है। प्रत्येक समाज के अपने अपने विशिष्ट लक्षण होते हैं तथा इन्हीं के आधार पर अमुक समाज के सदस्यों की धारणाओं एवं रुचियों का भी निर्धारण होता है। किसी स्थान पर किसी रंग को श्रेष्ठता दी जाती है तो किसी स्थान पर किसी रंग को। यह भिन्नता ही व्यक्तित्व की विकास की प्रक्रिया में भी भिन्नता उपस्थित कर देती है। व्यक्तित्व कार्य निर्धारण से संबंधित सुरक्षा एवं असुरक्षा क्यों होती है, आइए इस पर भी एक चर्चा कर लें। व्यक्तित्व के निर्धारण विशिष्ट कार्यों द्वारा प्राप्त होने वाली सुरक्षा तथा असुरक्षा का महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है। यदि किसी स्वीकृत कार्य के नियमित रूप से करने से उसे असुरक्षात्मक स्थिति का भान होता है तो वह पथ से विचलित हो जाता है एवं समाज विरोधी कार्य करने लग जाता है। इस प्रकार से हम देखते हैं कि कार्य से संबंधित असुरक्षा ने अमुक व्यक्ति को समाज विरोधी बना दिया। सामान्य कार्यों के निर्धारण से भी व्यक्तित्व पर प्रभाव पड़ता है। संस्कृति के द्वारा व्यक्तियों के विशिष्ट एवं पृथक कार्यों के अतिरिक्त सामान्य कार्यों का निर्धारण भी होता है।
इन कार्यों का भी व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास पर उतना ही अधिक महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है जितना कि विशिष्ट कार्यों द्वारा पड़ता है। संस्कृति के द्वारा निर्धारित इन कार्यों में प्रतिस्पर्धा तथा सहयोग से संबंधित कार्यों का व्यक्तित्व के विकास में महत्वपूर्ण स्थान होता है। प्रत्येक संस्कृति में बालकों का लालन पालन भिन्न भिन्न प्रकार से किया जाता है। इस सांस्कृतिक भिन्नता का व्यक्तित्व के विकास पर अत्यंत महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है। बाल्यावस्था में समाज द्वारा दी गई शिक्षा के व्यक्तित्व का विकास होता है। बालकों का लालन पालन व शिक्षा दीक्षा भिन्न भिन्न संस्कृतियों में ही भिन्न भिन्न प्रकार की ही नहीं होती, वरन एक ही संस्कृति में विभिन्न वर्गों के आधार पर यह भिन्न प्रकार की होती है। भारत में ही ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य तथा शूद्रों में बालकों का लालन पालन भिन्न भिन्न प्रकार से देखा जाता है। प्रत्येक समाज तथा संस्कृति में अपने आदर्श नियम होते हैं, जिसके आधार पर बालकों का समाजीकरण होता है। शूद्रों के लिए धर्म ग्रंथों का पढ़ना वर्जित है, अतः वे शिक्षित नहीं हो पाते हैं तथा समाज के प्रारंभ से ही हीनता की ग्रंथि का विकास होता रहता है। इसी प्रकार अन्य वर्गों के बालकों का भी व्यक्तित्व विशिष्ट तथा भिन्न दशाओं में विकसित होता रहता है। संस्कृति व्यक्ति को किस प्रकार से प्रभावित करती है और क्यों प्रभावित करती है? संस्कृति और व्यक्तित्व के संबंध में कुछ मान्यताएं पाई जाती है। आइए इन मान्यताओं पर भी एक चर्चा कर लें। व्यक्ति के प्रारंभिक अनुभव उसके व्यक्तित्व पर एक अमिट छाप डालते हैं। व्यक्ति विशेष के रूप में उसके प्रशिक्षण व्यवस्था के विकास पर समान अनुभव समान व्यक्तित्व के पुंज उत्पन्न करते हैं। किसी भी समाज के सदस्य अपने बच्चों के लालन पालन में समान प्रकार की प्रविधियों का प्रयोग करते हैं, यद्यपि वे बिल्कुल समान निश्चित तौर पर नहीं होती है। विभिन्न समाजों में बालकों के लालन पालन की विधियां विभिन्न विभिन्न होती हैं। उक्त मान्यताओं से यह तो स्पष्ट ही है कि व्यक्ति के प्रारंभिक अनुभव व्यक्तित्व पर गहरा प्रभाव डालते हैं और एक समाज के बहुत से सदस्य प्रारंभिक अनुभव के अनेक तत्व समान रूप से अनुभव करते हैं। इसके फलस्वरूप उनके व्यक्तित्व के अनेक तत्व समान हो जाते हैं। यदि समाज विभिन्न है तो बच्चों का लालन पालन भी विभिन्न तरीकों से होगा और उसके प्रारंभिक अनुभवों में भी भिन्नता होगी। चूँकि व्यक्तियों के मापदंड भी विभिन्न समाजों में भिन्न भिन्न होते हैं।
आखिर समाजीकरण किसे कहते हैं? समाजीकरण का अर्थ क्या होता है? समाजीकरण को किस प्रकार से परिभाषित किया जा सकता है? समाजीकरण की प्रमुख विशेषताएं क्या-क्या होती है? आइए एक नज़र हम समाजीकरण पर भी डाल लेते हैं। समाजीकरण नवजात शिशु को सामाजिक बनाने की एक प्रक्रिया को कहते हैं। बच्चे को सामाजिक मान्यताओं के बारे में अवगत कराना, समाज में रहना सिखाना तथा व्यक्तित्व का निर्माण करना ही समाजीकरण है। प्रमुख विद्वानों ने समाजीकरण की परिभाषा अनेक प्रकारों से दी है। बोगार्डस के अनुसार समाजीकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति सामाजिक कल्याण हेतु एक दूसरे पर निर्भर रहकर व्यवहार करना सीखते हैं और जिसके द्वारा सामाजिक आत्मनियंत्रण, सामाजिक उत्तरदायित्व तथा संतुलित व्यक्तित्व का अनुभव प्राप्त करते हैं। समाज वैज्ञानिक जॉनसन की हम चर्चा करें तो जॉनसन के अनुसार समाजीकरण एक प्रकार का सीखना है जो सीखने वाले को सामाजिक कार्य करने के योग्य बनाता है। समाज वैज्ञानिक ग्रीन ने समाजीकरण को बहुत ही सुंदर शब्दों में परिभाषित किया है। उनके अनुसार समाजीकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा बच्चा सांस्कृतिक विशेषताओं, आत्मपन और व्यक्तित्व को प्राप्त करता है। वहीं दूसरी ओर समाज वैज्ञानिक डेविस के अनुसार परिवर्तन करने की ऐसी प्रक्रिया जिसके बिना समाज में व्यक्ति का रहना मुश्किल हो जाता है। समाज एक पीढ़ी से भी आगे स्वयं को संतुलित नहीं रख सकता है तथा संस्कृति जीवित भी नहीं रह सकती है। ऐसी प्रक्रिया जिसके द्वारा समाज और संस्कृति को जीवित रखा जाता है उसे ही समाजीकरण कहा जाता है। समाजीकरण की विभिन्न परिभाषाओं के आधार पर यदि संक्षेप में हम बात करें तो समाजीकरण की प्रक्रिया का प्रमुख उद्देश्य व्यक्ति को सामाजिक एवं योग्य प्राणी बनाना है, ताकि वह अपनी परिस्थिति एवं भूमिका के अनुसार कार्य करने के योग्य बन सके। समाजीकरण के द्वारा ही संस्कृति एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित होती है। आइए एक नज़र अब हम समाजीकरण की विशेषताओं पर भी डाल लें। ऐसी क्या-क्या विशेषताएं समाजीकरण की होती है जिससे बाल्यावस्था से व्यक्ति प्रौढ़ावस्था में प्रवेश करता है और समाज का अभिन्न अंग बना रहता है। जैसा कि स्पष्ट है, समाजीकरण सीखने की प्रक्रिया है। यह व्यक्ति को समाज में सामाजिक भूमिका के निर्वहन के योग्य बनाती है। समाजीकरण का कार्य समाज में रहकर ही संभव है। समाज से अलग रहकर समाजीकरण कतई नहीं किया जा सकता।
मानव की मूल प्रवृत्तियां समाजीकरण द्वारा ही विकसित होती है। समाजीकरण की प्रक्रिया व्यक्ति में स्व का विकास करती है, मैं का विकास करती है, जिससे उनमें व्यक्तित्व का विकास होता है। समाजीकरण व्यक्ति को सामाजिक परंपराओं, प्रथाओं, रूढ़ियों, मूल्यों, आदर्शों आदि का पालन करना और विपरीत सामाजिक परिस्थितियों में अनुकूलन स्थापित करना भी सिखाती है। समाजीकरण द्वारा संस्कृति, सभ्यता और अन्य अनगिनत विशेषताएं पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होती है और जीवित भी रहती है। मात्र जैविक प्राणी से सामाजिक प्राणी बनने के लिए भी समाजीकरण अत्यंत आवश्यक होता है। व्यक्ति का बाह्य पदार्थों और प्रवृत्तियों से परिचय कराना और उसके अनुरूप उनका अनुकूलन करना भी समाजीकरण द्वारा ही संभव हो सकता है। समाजीकरण के सोपानों में प्रमुख रूप से हमारे सामने जो स्तर उभर कर आते हैं वो हैं मौखिक अवस्था, शीघ्र अवस्था, ऑडिबल अवस्था या गुप्तावस्था काल, किशोरावस्था या प्रौढ़ावस्था को हम समाजीकरण की प्रमुख अवस्थाओं में ले सकते हैं। मौखिक अवस्था की यदि हम चर्चा करते हैं तो यह शिशु के जीवन की सबसे प्रारंभिक अवस्था होती है। समाजीकरण के इस प्रथम सोपान में आवश्यक लक्षण मौखिक निर्भरता स्थापित करना है। इस सोपान में शिशु का संबंध परिवार के प्रत्येक सदस्य से नहीं हो पाता है। समाज वैज्ञानिक जॉनसन के अनुसार शिशु माता या अन्य पोषककर्ता पर अत्यधिक निर्भर होता है। परिवार के अन्य सदस्यों के लिए बालक महज एक संपदा या खिलौना ही होता है। शिशु की प्रमुख समस्या भूख, प्यास, ठंड या गर्मी लगना है। इसके बाद वह अपनी भूख पर कुछ नियंत्रण करना सीख जाता है तथा शिशु मां के शारीरिक संपर्क का आनंद महसूस करता है। इस अवस्था में शिशु और माता मिले हुए रहते हैं। सामान्यतः यह स्तर एक या डेढ़ वर्ष का हो सकता है। दूसरी अवस्था की यदि हम बात करते हैं तो वह अवस्था शौच अवस्था होती है। यह अवस्था प्रत्येक परिवार व समाज में भिन्न भिन्न होती है। जॉनसन के अनुसार अमेरिकी मध्यम वर्ग में संभवतः यह प्रथम वर्ष से शुरू होकर तृतीय वर्ष में समाप्त हो जाती है। भारतीय समाज में यह डेढ़ या दो वर्ष की आयु की मानी जा सकती है। इस अवस्था में शिशु को शौच प्रशिक्षण दिया जाता है और यह अपेक्षा करती है वह स्वच्छता से रहे।
इस अवस्था में उसे थोड़ा बहुत अनुचित और उचित का ज्ञान भी दिया जाता है। शिशु की देखभाल के साथ उसे प्यार, प्रेम, स्नेह दिया जाता है। इसके साथ ही शिशु भी उसका प्रत्युत्तर प्रेम और स्नेह से देता है। अगर शिशु उचित कार्य करता है तो उसे स्नेह दिया जाता है और गलत कार्य पर उसकी भर्सना और आलोचना भी की जाती है या उसे डांट डपट भी लगाई जाती है। अब शिशु परिवार में अन्य सदस्यों को पहचानने लगता है तथा उसके व्यवहार शिशु को प्रभावित करने लगते हैं। शिशु अपने व्यवहार पारिवारिक मूल्यों के अनुरूप करने लगता है। इसी अवस्था को हम शौच अवस्था कहते हैं। इसके पश्चात की अवस्था जो हमारे समक्ष आती है वह है ऑडिबल अवस्था। जॉनसन के अनुसार अमेरिकी मध्यम वर्ग में यह सोपान प्रायः चौथे वर्ष से प्रारंभ होकर बारह तेरह वर्ष की आयु तक रहता है। इस अवस्था में बालक पूरे परिवार का सदस्य हो जाता है और परिवार की सभी प्रकार की भूमिकाओं से परिचय प्राप्त कर लेता है। इसमें शिशु यौनिक व्यवहार से पूर्ण रूप से परिचय नहीं होता, किंतु यौन भावना का जन्म इस शिशुकाल की समाप्ति से होना प्रारंभ हो जाता है। इस अवस्था में बालक से आशा की जाती है कि वह अपने लिंग के अनुरूप व्यवहार करे, अर्थात लड़का है तो लड़के के समान तथा लड़की है तो लड़की के समान व्यवहार करना सीखे। वैसे पहले पहल बालक अपने लिंग तथा परिस्थिति के साथ पूर्ण सामंजस्य स्थापित नहीं कर पाता है। ऐसी दशा में उद्वेग और ईर्ष्या का भाव जन्म होता है, किंतु बाद में वह नियंत्रण करना भी धीरे धीरे सीख लेता है। जब वह यह अनुभव कर लेता है कि मैं लिंग विशेष का सदस्य हूँ तो उसकी विपरीत लिंग वाले सदस्यों के प्रति रुचि भी धीरे धीरे बढ़ने लगती है। ऑडिबल संकट प्रायः छह वर्ष की आयु तक चलता है और फिर गुप्तावस्था काल प्रारंभ होता है। गुप्त काल की यह अवस्था में ही ऑडिबल कॉम्प्लेक्स तथा इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स जन्म लेते हैं। ऑडिबल कॉम्प्लेक्स लड़के की उस भावना को कहते हैं जिसके अनुसार वह अपनी माँ से प्यार करता है और चाहता है कि उसका पिता माँ से प्यार ना करे। इसके विपरीत इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स में लड़की चाहती है कि उसका पिता केवल उससे प्यार करे, न कि माता से। फ्रायड का कहना है कि इन भावनाओं की सीख में भी एक विशेष महत्व है। इस स्तर में बालक प्रत्येक क्रिया को दूसरे के अनुसार करने की चेष्टा करता है।
वह यह अनुभव करने लगता है कि माँ और पिता का स्थान भिन्न है। उसमें विभेदीकरण की प्रवृत्ति जन्म लेने लगती है। इसके पश्चात की अवस्था हमारे सामने आती है, वह है किशोरावस्था। सामान्यतः किशोरावस्था जो प्रायः यौवन का आरंभ माना जाता है, को विद्वानों ने संकटकालीन स्थिति भी कहा है। इस अवस्था में बालक स्वतंत्रता की मांग करना प्रारंभ कर देता है। परिवार के साथ साथ बालक इस अवस्था में शिक्षण संस्था, खेलकूद के साथी, पड़ोस तथा समाज के नए या अपरिचित सदस्यों के संपर्क में आ जाता है। किशोरावस्था में शारीरिक परिवर्तन शुरू हो जाते हैं तथा उस पर यौन संबंधी प्रतिबंध लगा दिए जाते हैं। इस कारण उसमें प्रतिबंध लगाने वाले वयस्क व्यक्ति के प्रति उग्र भाव जन्म लेना प्रारंभ हो जाता है। इस अवस्था में बालक को सांस्कृतिक आदर्शों एवं मूल्यों से परिचय करवाकर उन पर चलने के लिए बाध्य किया जाता है, प्रेरित किया जाता है। ऐसी अवस्था में तनाव बना रहना तो स्वाभाविक ही है। अगर इस अवस्था में माँ बाप सूझबूझ से काम करते हैं तो बच्चा सही राह पर चल सकता है। इस अवस्था में सीखने के प्रति रुचि जागृत होती है। वह अन्य समूहों से अपने समाज के व्यवहार एवं ढंग सीखने लगता है तथा उसे अनुभव होने लगता है कि उसे किस प्रकार से काम को करना चाहिए। गिलीन और गिलीन ने समाजीकरण की प्रक्रिया की विशेष रूप से व्याख्या की है। उन्होंने शिशु शिशु से युवक और युवक से वयस्क बनने की प्रक्रिया को विस्तार से समझाया है। उन्होंने अभिभावक, दूसरे बालक, पढ़ाई एवं चलचित्र, शिक्षक तथा कक्षा के लड़के, दूसरे बच्चे, दूसरे युवा, अभिभावक, वृहद समाज, चर्च, राजनीतिक दल तथा स्कूल, समूह, पढ़ाई, चलचित्र एवं रेडियो, वयस्क होने पर पत्नी, बच्चे, निवास, पड़ोसी तथा धार्मिक संस्थाओं का विशेष रूप से उल्लेख किया है। लुंडबर्ग ने समाजीकरण की प्रक्रिया को एक सूत्र में समझाने का प्रयास किया है। व्यक्ति एवं समाज इज इक्वल टू व्यवहार, यानी कि व्यक्ति जब समाज से अंतःक्रिया करता है तो व्यवहार का जन्म होता है। वह कहते हैं कि समाजीकरण की प्रक्रिया न तो व्यक्ति की जैविक प्रकृति से प्रभावित होती है, न सामाजिक कारकों से, वरन इन दोनों की पारस्परिक अंतःक्रियाओं से प्रभावित होती है। अतः उन्होंने समाजीकरण व्यक्ति और समाज का योग नहीं, बल्कि उसे गुणनफल का नाम दिया है।
समाजीकरण के अभिकरणों की चर्चा करें, समाजीकरण की संस्थाओं की चर्चा करें या समाजीकरण के माध्यमों की चर्चा करें तो इसमें प्रमुख रूप से जो हमारे सामने आते हैं वो होते हैं परिवार। परिवार के अंतर्गत माता-पिता के व्यवहार का प्रभाव, भाई बहनों के व्यवहार का प्रभाव, माता-पिता के चरित्र का प्रभाव, परिवार की आर्थिक स्थिति का प्रभाव, पारिवारिक नियंत्रण का प्रभाव, नागरिक गुणों की पाठशाला, पड़ोस के अंतर्गत आस पड़ोसी, बच्चों की सोच, बच्चों के खेलने का तरीका, बच्चों के व्यवहार करने का तरीका। विद्यालय जब जाता है बच्चा तो उसके अंतर्गत शिक्षक के व्यक्तित्व का प्रभाव, स्कूल के वातावरण का प्रभाव, अध्यापकों के व्यवहार का प्रभाव, सहपाठियों के व्यवहार का प्रभाव, मित्र मंडली के व्यवहार का प्रभाव, जाति का प्रभाव, क्रीड़ा समूह का प्रभाव तथा युवावस्था में विवाह का उस पर जो प्रभाव होता है, यह सब सम्मिलित रूप से समाजीकरण को प्रभावित करता है। समाजीकरण के महत्व की जब हम चर्चा करते हैं तो निश्चित तौर पर व्यक्तित्व का विकास इसमें सबसे ऊपर होता है। मनुष्य के व्यक्तित्व का समग्र विकास समाजीकरण द्वारा ही संभव है। समाजीकरण द्वारा व्यक्ति जिन गुणों का आंतरिकरण कर लेता है, उन्हीं से उसके व्यक्तित्व की आधारशिला बनती है, क्योंकि सीख व गुणों का आंतरिकरण विभिन्न मनुष्यों में भिन्न भिन्न रूपों में होता है। अतः सबका व्यक्तित्व अलग अलग विकसित होना स्वाभाविक ही है। स्व का विकास निश्चित तौर पर समाजीकरण के द्वारा ही होता है। समाजीकरण से व्यक्ति सामाजिक आत्मचेतना संप्रेषण सीख लेता है। इसका अर्थ यह है कि व्यक्ति जब दूसरों के संपर्क में आता है तभी अन्यता के विचार का संप्रेषण उसमें होता है, तभी वह अपने को पहचानने का प्रयत्न करता है। इसके अपनेपन के भाव का उदय होता है और स्व का विकास होता है। सामाजिक विकास के योग्य व्यक्ति तभी बन पाता है जब व्यक्ति समाज में दूसरों के साथ जो व्यवहार करता है, दूसरों के साथ जो व्यवहार करना सीखता है, उसी से वह व्यक्ति दूसरों के साथ व्यवहार करने के लायक बनता है। यह उसमें समाजीकरण के माध्यम से ही आता है। केवल समाजीकरण द्वारा ही एक व्यक्ति सामाजिक प्राणी का रूप ग्रहण कर सकता है। अनुशासनिक शिक्षा भी समाजीकरण का एक महत्वपूर्ण अंग होती है। व्यक्ति के जीवन में सर्वाधिक महत्व अनुशासन का होता है। व्यक्ति का आंतरिक स्वरूप विद्रोहात्मक होता है। समाजीकरण से प्राप्त अनुकूलन के पश्चात उसमें सामाजिक व्यवस्थाओं के प्रति अनुशासनात्मक प्रवृत्ति का उदय होता है।
जिससे वह समाज में सम्मान करना, समाज में जीवन यापन करना और जीवन में प्रगति की उपलब्धि करना सीख जाता है। यह समाजीकरण के महत्व को और अधिक स्पष्ट करता है। सामाजिक नियंत्रण भी समाजीकरण का एक विशिष्ट रूप है, किंतु यह एक ऐसी सीख है जिसका प्रभाव व्यक्ति पर बाध्यकारी होता है। अन्य बातें वह स्वेच्छा से सीखता है और अपने अंदर सन्निहित कर लेता है। इससे उसका सामान्य व्यवहार निर्धारित होता है। समाजीकरण से व्यक्ति को वे उपाय भी पता चलते हैं जो समाज द्वारा मान्य होते हैं और जिनके द्वारा वह अपनी इच्छाओं का निर्धारण और उसकी पूर्ति कर सकता है। दूसरी ओर यदि हम बात करें तो जाति और धर्म का भी व्यक्ति के समाजीकरण में विशेष योगदान होता है। प्रत्येक व्यक्ति अपनी जाति के प्रति, धर्म के प्रति श्रद्धा की भावना रखता है और उसके प्रति कर्तव्य का पालन करना भी सीखता है। प्रत्येक जाति, प्रत्येक धर्म की अपनी प्रथाएं, परंपराएं और सांस्कृतिक उपलब्धियां होती है। व्यक्ति इनको किसी न किसी रूप में ग्रहण करता है। जाति, धर्म के नियम पालन, उनके अनुशासन में रहना आदि व्यक्ति के समाजीकरण में योगदान देते हैं। निश्चित तौर पर समाजीकरण के बहुत महत्वपूर्ण उद्देश्य होते हैं। समाजीकरण ही वह सोपान है, समाजीकरण ही समाज का वह अंग है, समाजीकरण ही समाज का वह उपादान है जिससे समाज में एक व्यक्ति के व्यक्तित्व का निर्माण होता है। यदि हमें किसी नए व्यक्ति के नए समाज में आए हुए एक अंग का समाजीकरण करना है तो समाजीकरण के माध्यम से ही उसके व्यक्तित्व का निर्माण हो सकता है। जय हिंद, जय भारत।
अभी आप सुन रहे थे समाज कार्य विषय पर आधारित ध्वनि कार्यक्रम व्यक्तित्व और समाजीकरण। कार्यक्रम के विषय विशेषज्ञ और वार्ताकार थे Dr. Sunil Goyel. उद्घोषिका थी अनुराधा। इस कार्यक्रम का ध्वनि मुद्रण, संपादन और प्रस्तुतिकरण किया अमर बहादुर यादव ने। ये कार्यक्रम मध्य प्रदेश भोज मुक्त विश्वविद्यालय के इलेक्ट्रॉनिक माध्यम निर्माण और शोध केंद्र EMPRC द्वारा निर्मित किया गया।